सबसे पहले हम जो है आयुष्मान पोर्टल के उस पर जाएंगे, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना नेशनल हेल्थ अथॉरिटी। यहाँ पर समग्र आईडी डालेंगे और सर्च कराएंगे। ये मैंने समग्र आईडी डाली, सर्च कराया। यहाँ देखिए आप एप्लीकेंट के सारे जो है नाम वगैरह सब आ गए। जिसका हमें बनाना है उस कैंडिडेट के सामने कलेक्ट के वाई सी के ऊपर जाएंगे। यहाँ पर आधार कार्ड, आधार कार्ड के ऊपर क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के ऊपर जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे ऑप्शन के ऊपर, मोबाइल नंबर डालने का बोलेगा। मोबाइल नंबर आपको डालना है। इसके बाद जो है आगे की नेक्स्ट प्रोसेस बता रहा हूँ आपको, वीडियो के साथ बने रहिए दोस्तों। ये मोबाइल नंबर डाल रहा हूँ उसके। यहाँ पर एक ऑप्शन खुलेगा, इसमें सेल्फ या फैमिली, तो आपको फैमिली पे लेकर के प्रोसेस करना है। यहाँ पर ऑप्शन आएगा आधार OTP, आधार नंबर डालना आपको। जैसे आधार नंबर डालोगे नीचे आपको कैप्चा दिख रहा है, कैप्चा डालना है और वेरीफाई करवाना है। वेरीफाई जैसे कराओगे आप, देखिए नीचे यहाँ जनरेट OTP का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करेंगे। जो आधार नंबर आपके आधार कार्ड पे जो मोबाइल नंबर आपके अपडेट हैं उसी पर आपकी OTP जाएगी। ध्यान रहिए, फिर से बता देता हूँ, जो आधार कार्ड में आपके मोबाइल नंबर अपडेट है उसी पर ही आपकी OTP जाएगी। तो आधार कार्ड के जो OTP आ रही है उसको हम यहाँ हम OTP डालेंगे, जो मोबाइल पे आपके जो रजिस्टर्ड मोबाइल पर आई है। जैसे OTP आप सबमिट करेंगे, वेरीफाई OTP आपको करना है। जैसे वेरीफाई OTP पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आगे बढ़ जाएगा फॉर्म, यहाँ आएगा वेरीफाई, ये आ गया OTP is validate. यहाँ पर देख लीजिए आपका फ़ोटो वगैरह सब सारी जानकारी आ जाएगी। यहाँ आपका फादर या अगर लेडीज़ कैंडिडेट में अगर पत्नी है तो आपका स्पाउस लेना है। यहाँ आपको डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है, सब डिस्ट्रिक्ट में आपको जो है तहसील लेना है आपको। यहाँ पर आपको ASHTA तहसील डालना है। यहाँ पर आपको जो है आपका जो आपका जो गांव है जहाँ से आप बिलोंग करते हैं, आपने रूरल डाला है ऊपर तो ग्रामीण क्षेत्र में आता है। यहाँ पर दो ऑप्शन दिए, राशन कार्ड और गवर्नमेंट सर्टिफिकेट। तो गवर्नमेंट सर्टिफिकेट के ऊपर क्लिक करने के बाद आपकी जो है आ, परिवार आईडी वो आपको इंटर करनी है। जैसे आप इंटर करेंगे, चेक डॉक्यूमेंट डिटेल के ऊपर क्लिक करेंगे, आपकी पूरी डिटेल सामने आ जाएगी। आप पहले से अगर रजिस्टर्ड, आपने पहले से अगर कहीं पर आपने आ, पहले आपके घर में किसी भी सदस्य ने अगर आपका आयुष्मान कार्ड बनवाया है तो आपके सामने शो हो जाएगा, डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो जाएगा।
यहाँ पर ये आपकी जो है डिटेल आ गई है पूरी। यहाँ इसको आप सबमिट करेंगे। सबमिट बटन पर क्लिक करने के बाद ओके करने का पूछेगा। जैसे आप ओके करोगे इसे, यहाँ एक बॉक्स, एक ऑप्शन आपके सामने आएगा, ये save data, save and forward to approval, okay करेंगे। इसके बाद में जो है आपको वापस जाकर चेक कर लेना कि ये आपका अप्रूवल हुआ या नहीं। अप्रूवल पे क्लिक करेंगे और चेक करेंगे। अगर अप्रूव हो गया होगा तो आपके पास आपका डेटा यहाँ पर आपको शो होने लगेगा। यहाँ पर आपको डेट डालनी है, कौन सी डेट में आपने अप्लाई किया था, कौन सी डेट तक आपने अप्लाई किया था, दोनों चीज़ें। अब यहाँ पर आपका जो है वो डिटेल नहीं आई है, इसलिए आपका पेंडिंग में डाल दिया गया है। पेंडिंग में देखेंगे सेम वही चीज़ कहाँ से कहाँ तक, तो हम एक ही सेम डे की डेट को देख रहे हैं। ये यहाँ पर उसका डिटेल आ गया है, इसका मतलब स्टेट में आपका पेंडिंग पड़ा है। दोस्तों अगर आपने वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिए।